आज मैं बनाने वाली हूँ सर्दियाँ दी जान ते पंजाबियाँ दी शान sarson ka saag। बिल्कुल ट्रेडिशनल वे में बनाया है, कोई भी इसको आराम से बना सकता है और एग्जैक्ट मेजरमेंट्स भी मैंने शो करे हैं जिससे कि आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है और टेस्ट भी एकदम ज़बरदस्त आएगा। तो जल्दी से इसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो जल्दी जल्दी इनके पॉलीथीन्स खोलते हैं। तो सबसे पहले ये है साग जो कि पौने किलो है, मतलब 750 ग्राम्स है। ये है पालक, पालक यूज़ करी है आधा किलो। ये है बथुआ, इसको यूज़ किया है एक पाव या 250 ग्राम्स। अब साथ में ही मेथी भी मैं यूज़ करती हूँ, मेथी से अच्छा टेस्ट आ जाता है। थोड़ी सी लेनी है, सिर्फ एक मुट्ठी जितनी। तो आप साग को साफ़ करवा के घर पे भी काट सकते हो या फिर बाहर से भैया से भी कटवा सकते हो। तो मैं बाहर से ही कटवा लेती हूँ, ईजी हो जाता है। अब दूसरा इंपॉर्टेंट स्टेप है इसको अच्छे से वॉश करना, क्योंकि जब वॉश करते हैं इसमें बहुत ज़्यादा मिट्टी निकलती है, तो आपको दो तीन बार इसको धोना है। अब जब तक इसका पानी निकल रहा है तब तक ये अदरक और लहसुन काट लेते हैं, जो हम अपना जो साग बॉईल करेंगे ना उसके अंदर यूज़ करेंगे। तो अदरक जो है मैंने मोटा मोटा कट कर लिया है, लहसुन भी मोटा मोटा कट कर लूँगी क्योंकि ये बॉयल ही होना है, इसको तड़के में यूज़ नहीं करने वाली मैं। तो कुकर को गैस पे रख दिया है, कुकर के अंदर मैं डाल रही हूँ दो ग्लास पानी। तो आप हिसाब लगा लो, एक किलो के करीब मेरी सारी आइटम्स हैं, तो उसके लिए मैंने सिर्फ दो ग्लास पानी का यूज़ किया है। जैसे ही पानी में बॉयल आएगा, जब साग का लेवल नीचे होगा तो धीरे धीरे सारा साग इसके अंदर डल जाएगा। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ मोटा मोटा कटा हुआ अदरक, लहसुन और एक चम्मच भर के नमक। अब कुकर को करना है बंद और इसको पकाना है आधे घंटे के लिए और एकदम मीडियम लो गैस पे ही इसको पकाना है और बिल्कुल भी इसकी विसल को आपको छेड़ना नहीं, इसका प्रेशर अपने आप निकलना चाहिए। तो प्रेशर पूरा निकल चुका है कुकर का, तो मैंने इसको ओपन कर दिया। तो पानी चेक कर लेते हैं, पानी अभी इसके अंदर थोड़ा है, उसको मैं अभी बीच में यूज़ कर रही हूँ। अब मैं यूज़ कर रही हूँ जिसको पंजाबी में बोलते हैं अलन, उसमें है ये मक्की का आटा। तो एक कप मक्की का आटा इसके अंदर डाल दिया है, उसको मिक्स कर देना है। अब क्या करना है, अगर आपको लगे कि पानी कम है तो बीच बीच में आपको गर्म पानी का ही यूज़ करना है। और ये मैं ब्लेंडर का यूज़ कर रही हूँ, आप इसको मिक्सी के अंदर भी अच्छे से ग्राइंड कर सकते हो या फिर वो जो लकड़ी वाला आता है ना घोटना टाइप सा, वैसा भी यूज़ कर सकते हो। बट मैंने इसको ईजीली फटाफट से अपने ब्लेंडर से कर दिया है। तो आप देखो अभी से ही इसकी कितनी ही अच्छी रंगत आ गई है। तो इसको ढकते हैं, इसको भी आधे घंटे के लिए आपको पकाना है। अब तड़के की तैयारी करते हैं। तो तड़के के लिए टमाटर और हरी मिर्ची जो है वो ग्राइंड करेंगे। बाकी इसके अंदर सिंपल ही तड़का, और बीच बीच में आपको ये कुकर का जो साग है इसको हिलाते भी जाना है, ये नीचे नहीं लगना चाहिए, उसको आपको मीडियम लो फ्लेम पे ही रखना है। अब लगाते हैं तड़का। तड़के के लिए मैंने यूज़ किया सरसों का तेल। इसके अंदर डाल रही हूँ सबसे पहले हींग और ये लहसुन। तो लहसुन बारीक काट के डालना है, लहसुन जब तक हल्का हल्का ब्राउन नहीं होगा तब तक कुछ नहीं डालना। फिर मैंने डाल दिया है अदरक और एक बड़ा प्याज।
तो प्याज को भी लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक ही पकाना है। तो जैसे ही लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो इसके अंदर जाएगी आधा चम्मच रेड चिली। तो आप टेस्ट के हिसाब से चिली और अपना जो सॉल्ट है वो आप ऊपर नीचे कर सकते हो। अब इसके अंदर मैंने डाल दिया है टमाटर वाली पेस्ट जो अभी भी बनाई थी, और इसको पकाना है जब तक ये सारा का सारा तड़का ऑयल ना रिलीज़ कर दे। तो ऑयल अच्छे से रिलीज़ हो गया है। इधर साग भी आधा घंटे तक पक चुका है। तो साग को डालते हैं तड़के के अंदर। तो कभी भी आपको साग बनाना है आप ज़्यादा क्वान्टिटी में ऐसे बॉयल करके रख सकते हो, और नेक्स्ट टाइम कभी भी आपको बनाना है आप तड़का लगाओ सेम प्रोसेस से, और साग आपका बन के बिल्कुल रेडी। लास्ट में मैंने सॉल्ट डाल दिया क्योंकि मुझे थोड़ा कम लग रहा था। अब इसको ढकते हैं सिर्फ पाँच मिनट के लिए, जब तक लगाते हैं साग का स्पेशल तड़का, जिससे इसकी लुक भी आएगी और टेस्ट भी आएगा। तो देसी घी अगर साग के अंदर ना हो तो साग साग बिल्कुल नहीं लगता। तो गरम गरम देसी घी के अंदर डाल दिया है अदरक और हरी मिर्ची, और साग के ऊपर डाल देना और कर देना है मिक्स। तो अब आप देख लो क्या ज़बरदस्त लुक आई है, और टेस्ट तो आपको बना के ही पता चलेगा कि इसका कितना ही अच्छा होता है। तो आपने देखा कितना ईजीली मैंने ये sarson ka saag बना लिया है और एकदम मलाई जैसा साग बना है। तो फटाफट से इसको करते हैं सर्व। मैंने बनाई है साथ में makki ki roti और इसको डाल दिया है प्लेट के अंदर। ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा देसी घी और मिक्स कर देंगे। तो चलो जल्दी से इसको टेस्ट करते हैं क्योंकि मैं तो बिल्कुल रुक नहीं पा रही। तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करो, मैं पक्का कह सकती हूँ कि आपको भी बहुत ही अच्छा लगने वाला है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, hit the like button, subscribe the channel, share the video. See in the next video with more new recipes. Thank you for watching.